साथियों नमस्कार। साथियों, गेहूं की फसल में अब एक ऐसा समय आ रहा है जहां पर कि किसान भाइयों को थोड़ी सी कंफ्यूजन इस बात को लेकर है कि वो कीटनाशक लगाएं या फंगीसाइड लगाएं। तो कीटनाशक और फंगीसाइड को क्या एक साथ मिलाकर भी लगाया जा सकता है, या कीटनाशक पहले लगाना चाहिए या फंगीसाइड पहले लगाना चाहिए? एनपीके ज़्यादातर किसान साथी लगा रहे हैं क्योंकि गेहूं की ग्रोथ कम हुई है, कम बढ़वार होने के कारण ज़्यादातर किसान साथी एनपीके उन्नीस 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 का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो वो पूछना चाहते हैं क्या एनपीके के साथ में कीटनाशक या फंगीसाइड में से किसी एक को मिला सकते हैं या दोनों को मिलाकर लगाया जा सकता है। साथियों, ग्रोथ प्रमोटर बहुत सारे किसान साथी यूज़ कर रहे हैं आज की डेट में, तो ग्रोथ प्रमोटर के साथ में क्या वो एनपीके मिक्स कर सकते हैं या कीटनाशक मिक्स कर सकते हैं या फंगीसाइड को भी मिक्स किया जा सकता है? ठीक है, यहाँ पर सबसे मुख्य सवाल ये है कि क्या पहले और दूसरे पानी के बीच में हमें एक फिक्स अंतराल रखना चाहिए या फिर अपनी सिचुएशन के हिसाब से हमारा कौन सा समय सही रहेगा कि हम दूसरे सिंचाई की तैयारी करें। साथियों, आज की वीडियो में ये सारे टॉपिक क्लियर करेंगे और जानते हैं कि हमारे लिए क्या अच्छा हो सकता है। साथियों, सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर गेहूं में लगने वाले कीटनाशक या फंगीसाइड के बारे में कि हम कैसे डिसाइड करें कि गेहूं में कीटनाशक की ज़रूरत है या फंगीसाइड की ज़रूरत है। तो देखिए, सबसे पहले तो हमें ये देखना होगा कि हमारे खेत में किसी भी प्रकार की कोई गिड़ार यानी कि रेंगने वाला कोई कीट है क्या, और खासकर दीमक। अगर इस टाइप की कोई भी सिम्टम्स हमारे खेत के अंदर हैं तो उनके लिए हमें कीटनाशक की ज़रूरत पड़ेगी। अगर हमें लगता है कि हमारे खेत में कोई भी कीटनाशक, कोई भी कीट नहीं है इस टाइप का जो रेंगने वाला हो या उड़ने वाला हो, तो फिर हमारे खेत में पानी ज़्यादा भरने की वजह से या यूरिया बहुत ज़्यादा डिले होने की वजह से पीलापन हो सकता है। इसको ख़त्म करने के लिए हमें एक अच्छे फंगीसाइड की ज़रूरत पड़ेगी। अब फंगीसाइड में भी हमें ये डिसाइड करना होगा कि कॉन्टैक्ट फंगीसाइड लें या सिस्टमेटिक फंगीसाइड लें। ठीक है, तो इसके लिए हमारे हमारे पास में सबसे अच्छा ऑप्शन ये है कि अगर हम स्प्रे के माध्यम से दे रहे हैं तो कॉन्टैक्ट फंगीसाइड ले लें, और अगर हम बुरकाव के माध्यम से यूरिया खाद के साथ बुरकाव के माध्यम से लगा रहे हैं तो हम सिस्टमेटिक फंगीसाइड ले लें, वो हमारे लिए ज़्यादा बेहतर साबित होगा। साथियों, बहुत सारे किसान भाई पूछना चाहते हैं कि क्या कीटनाशक के साथ में हम फंगीसाइड को मिक्स करके लगा सकते हैं? नहीं, आपको कीटनाशक के साथ में कोई भी फंगीसाइड मिक्स करके नहीं लगाना है। इससे हमारे कीटनाशक या फंगीसाइड किसी एक की डोज जो है वो हल्की हो जाएगी अपने आप में ही। दूसरा, बहुत सारे किसान साथियों का एक सवाल ये रहता है, क्या एनपीके के साथ में हम कीटनाशक या फंगीसाइड किसी एक को मिला सकते हैं या दोनों को मिला के लगाया जा सकता है? तो देखिए, एनपीके के साथ में किसी भी फंगीसाइड या कीटनाशक को आप मिक्स करोगे तो एनपीके की वैल्यू कम हो जाती है।
एनपीके जितने परसेंट में काम करता है अकेला, उतने परसेंट में वो काम नहीं करेगा। इसलिए एनपीके के साथ भी कोई भी कीटनाशक या फंगीसाइड नहीं मिलाओगे तो आपको ज़्यादा बेहतर रिजल्ट आगे मिलेंगे। साथियों, यहाँ पर कुछ किसान भाइयों का सवाल ये रहता है क्या ग्रोथ प्रमोटर के साथ में हम कोई भी कीटनाशक या फंगीसाइड मिला सकते हैं? हाँ, आप एक या तो कीटनाशक मिला लो या फंगीसाइड मिला लो, कोई भी एक मिला के आप उपयोग कर सकते हो। साथियों, यहाँ पर सबसे अहम सवाल ये है कि क्या हम पहली सिंचाई और दूसरी सिंचाई के बीच में जो अंतराल है उसे एक फिक्स समय पर रखें? तो देखिए, इसके पीछे कुछ कारण हो सकते हैं। अगर आपने पहली सिंचाई करने के साथ में ही खरपतवार की दवा लगाई है तो खरपतवार की दवा लगाने के लगभग चार दिन के बाद में आपको उस टाइप का सिम्टम्स आपके खेत में नज़र आने लगेंगे कि आपके खेत में पानी की ज़रूरत होगी। कुछ मिट्टी जो चिकनी मिट्टी होती है, जो पानी को ज़्यादा समय तक धारण करने की क्षमता रखती है, उस मिट्टी में ये समय लगभग आठ से दस दिन के बाद में आएगा, जबकि आपको महसूस होगा कि आपके खेत में पानी की ज़रूरत है। कुछ किसान साथी खरपतवार की दवा लगाने के बाद में जल्दी खाद लगा देते हैं, जिससे कि खरपतवार की जड़ें नहीं गल पाती और खरपतवार फुटाव लेके ऊपर चल देता है और पहले से ज़्यादा घने मात्रा में हमें खेत में खरपतवार देखने को मिलते हैं। तो इसका एक समाधान ये है कि आप खरपतवार के पौधे को उखाड़ के देखें, अगर उसकी जड़ गली हुई है तभी आप खेत में खाद लगाएं, उससे पहले खाद लगाने की जल्दबाजी ना करें। या स्प्रे के माध्यम से अगर आपको कोई भी खाद देना है तो भी आप ये पहले सुनिश्चित कर लें पूरी तरह से कि पौधा आपका जो खरपतवार का है वो मुरझा चुका है, ख़त्म हो चुका है। अगर पौधे की जड़ों में थोड़ी सी भी गुंजाइश है तो वो खाद पाने के बाद में फुटाव ले सकती है। साथियों, यहाँ पर पहले और दूसरे पानी के बीच में अगर अंतराल की बात करूँ तो आपको मिट्टी देखनी होगी। अगर भुरभुरी मिट्टी है तो वहाँ पर आप ज़्यादा से ज़्यादा छः से सात दिन या आठ दिन का अंतराल रख सकते हैं और जो चिकनी मिट्टी है उसमें आपको दस से पंद्रह दिन का अंतराल रखना होगा। और इससे पहले अगर आप दूसरी सिंचाई करते हैं तो ये आपके खेत में पीलापन भी ला सकता है, क्योंकि खेत में फंगस बन सकती है अगर पानी का ठहराव ज़्यादा होगा। साथियों, यहाँ पर कुछ किसान भाई पूछना चाहते थे कि क्या एनपीके और फंगीसाइड या कीटनाशक में से एक को हम मिला देते हैं तो एक मिलने के बाद भी काम नहीं करेगा? तो देखिए, अगर आप फंगीसाइड को एनपीके के साथ मिलाते हो तो वो वहाँ पर फॉस्फेट के साथ में रिएक्ट कर सकता है, उधर कीटनाशक भी एनपीके के साथ में रिएक्ट कर सकता है। इसलिए आप इनके साथ में ना मिला के आप उसे अकेला उपयोग करोगे तो आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अब इसका सॉल्यूशन क्या है कि हम कीटनाशक और फंगीसाइड को अपने खेत में एक साथ लगा सकें। तो देखिए, आप खाद लगा रहे हो, कभी भी पानी लगाने से पहले आप खेत में खाद लगाओगे, उसके साथ में कोई भी बूस्टर डोज लगाना है उसे मिक्स कर लो खाद के साथ में।
जो भी आपका सिस्टमेटिक फंगीसाइड है उसे आप खाद के साथ मिक्स करके बुरकाव के माध्यम से दे दो, और जो आपका कीटनाशक है वो सिंचाई करने के बाद जब खेत में चिपक वाली स्थिति बने उस स्थिति में आप स्प्रे के माध्यम से दे दोगे तो भी ये बढ़िया काम करेगा। आप कीटनाशक को खेत में खाद के साथ में मिला के भी बुरकाव कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे कीटनाशक बुरकाव के माध्यम से लगाने के लिए ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देते हैं। जैसे कि यहाँ पर रीजेंट है, रीजेंट अल्ट्रा है और कई सारे फ्यूरी है, फेराडोन है, ये आप मिक्स करके खेत में बुरकाव कर सकते हो कीटनाशक के रूप में। और अगर आपने स्प्रे के माध्यम से देना है तो आप यहाँ पर कार्बेंडाजिम 12% और मैनकोजेब तिरसठ परसेंट, जो कि एक अच्छा कॉन्टैक्ट फंगीसाइड है और सिस्टमेटिक फंगीसाइड भी है, इसका 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे के माध्यम से उपयोग कर सकते हो। हाँ, एक बात कि बूस्टर को हम कीटनाशक और फंगीसाइड किसके साथ मिला सकते हैं, तो देखिए कोई भी बूस्टर है, चाहे वो ह्यूमिक एसिड है, पोटेशियम ह्यूमेट लिक्विड है या किसी भी टाइप का बूस्टर है, उस बूस्टर को आप कीटनाशक और फंगीसाइड दोनों के साथ मिलाकर कभी भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत इसमें नहीं आएगी। हाँ, कीटनाशक और फंगीसाइड को दोनों को एक साथ मिक्स नहीं करना है, चाहे कीटनाशक के साथ में आप बूस्टर मिला लो, चाहे फंगीसाइड के साथ में आप बूस्टर मिला लो, कोई दिक्कत इसमें नहीं आएगी। साथियों, इस टाइप से आप अपनी खेती का सॉल्यूशन कर सकते हो बड़ी आसानी से। आप ये डिसाइड कर सकते हो कि भाई हमें कीटनाशक फंगीसाइड कब लगाना है। अगर आपके खेत में कीट है तभी आप कीटनाशक लगाएं, वरना कीटनाशक लगाने की ज़रूरत गेहूं की फसल में खासकर नहीं है। अगर आपके खेत में फंगस की वजह से पीलापन है तभी आप फंगीसाइड लगाएं, अदरवाइज़ आपको फंगीसाइड लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और साथियों, आशा करता हूँ आपको जानकारी ठीक लगी होगी। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान साथियों।